Hello everyone, myself Ramvilas Singh, lecturer in mechanical engineering from GPC Chittorgarh. आज हम पढ़ेंगे सीएनसी एंड AUTOMATION सब्जेक्ट में कंप्यूटर एडेड पार्ट प्रोग्रामिंग, जिसके अंदर हम देखेंगे introduction of automatic programming tool, जिसे हम APT प्रोग्रामिंग लैंग्वेज भी कहते हैं। तो आइए देखते हैं कंप्यूटर एडेड पार्ट प्रोग्रामिंग, जिसमें हम एक लैंग्वेज का यूज करते हैं APT लैंग्वेज, जिसकी फुल फॉर्म है ऑटोमेटिक प्रोग्रामिंग टूल। तो APT लैंग्वेज में हमारे यहाँ पर जो हम जो है चार प्रकार के हम स्टेटमेंट यहाँ पर डिफाइन करते हैं: geometrical statement, motion statement, post processor statement and auxiliary statement. तो हम यहाँ पर जो है पहला टाइप का स्टेटमेंट देखने वाले हैं, ज्योमेट्रिक स्टेटमेंट। तो आइए शुरू करते हैं। In programming in APT language all geometric elements must be defined before tool motion may be program. देखिए, टूल के मोशन को बताने से पहले हमें सबसे पहले क्या करना है, जितने भी ज्योमेट्रिक एलिमेंट है उनको डिफाइंड यहाँ पर कर लेना आवश्यक है। A geometric expression defines a geometric shape और फॉर्म। ज्योमेट्रिक एलिमेंट का मतलब क्या है कि वो ऑब्जेक्ट की शेप और साइज को बताता है, ठीक है, यानी कि जो ज्योमेट्री है ऑब्जेक्ट की उसको ये दर्शाता है। और जैसा कि हमने देखा था कि इस ऑब्जेक्ट की जो, अ, इस जो ज्योमेट्री है उसको हम क्या करते हैं, एलिमेंट्स में स्प्लिट कर देते हैं, यानी कि पॉइंट, लाइन, सर्कल, जो भी एलिमेंट्स है उसको हम उसमें क्या करते हैं, ज्योमेट्री को स्प्लिट कर देते हैं, डिवाइड कर देते हैं। क्लियर। तो आगे देखें किस प्रकार से हम करते हैं यहाँ पर। Geometric statement associate a symbol with description of the geometric element and its parameter. तो यहाँ पर हमें ज्योमेट्रिक स्टेटमेंट लिखने के लिए यहाँ पर जो हमें तीन क्वांटिटी चाहिए, पहला सिंबल, दूसरा geometric type and third one is the descriptive data. यानी कि जिस एलिमेंट को हम डिफाइन कर रहे हैं, जिस एलिमेंट को हम यहाँ पर लिख रहे हैं, ठीक है, जैसे सर्कल के बारे में लिख, अगर हम जो है किसी सर्कल के बारे में लिख रहे हैं तो सर्कल के लिए सिंबल आएगा, ठीक है, उसका जो है जो एलिमेंट का नाम आएगा, फिर उसके लिए क्या हम क्या लिखेंगे, डिस्क्रिप्टिव डाटा लिखेंगे। ठीक है, एक जो जनरल फॉर्म है यहाँ पर वही आपके पास symbol equals to geometric type oblique descriptive data. तो आपको जो है ये फॉर्मेट आपको उपयोग में लेना है किसी भी ज्योमेट्रिक एलिमेंट को डिफाइन करने के लिए। या स्टेटमेंट हम इस तरीके से यहाँ पे लिखते हैं। इसका फॉर्मेट क्या है देख लीजिए, symbol, geometric type and descriptive. तो हम देख लेते हैं सिंबल हम किस प्रकार से लिखे हैं यहाँ पर। जैसे मैं, जैसे मेरे पास पॉइंट है, लाइन हो गया, सर्कल हो गया, प्लेन हो गया, तो अगर इसे मुझे डिफाइन करना है ज्योमेट्रिक स्टेटमेंट में तो सबसे पहला काम क्या करते हैं, हम सिंबल लिखते हैं। देखिए सिंबल क्या होता है, symbol consist of up to six alphanumeric character.
यानी कि छः जो है छः कैरेक्टर होते हैं, अल्फ़ा न्यूमेरिक हो सकते हैं, नंबर और अल्फ़ाबेट का मिक्सचर यहाँ पर हो सकता है, लेकिन मैक्सिमम कितने होंगे? छः होंगे, या तो छः होंगे या तो छः से कम कैरेक्टर होंगे। Containing at least one alpha character and avoid reserve word. देखिए सिंबल जब हम लिखते हैं किसी भी एलिमेंट के लिए, पॉइंट हुआ, सर्कल हुआ, लाइन हुई, तो उसके लिए हम क्या करते हैं, अल्फ़ा न्यूमेरिक जो है कैरेक्टर, जो है अल्फ़ा न्यूमेरिक वर्ड यूज में लेते हैं, और ये कम से कम जो है, ये, ये जो है कम से कम छः लेटर का होना चाहिए, सॉरी मैक्सिमम छः लेटर का होना चाहिए, छः या फिर छः से कम लेटर का होना चाहिए, और इसमें कम से कम एक जो है अल्फ़ा कैरेक्टर होना चाहिए, कम से कम जो एक अल्फ़ाबेट होना चाहिए जो भी आप सिंबल बना रहे हैं उसमें। एंड जब आप सिंबल लिख रहे हैं तो सिंबल में आपको जो रिजर्व वर्ड हैं एपीटी लैंग्वेज के, जैसे पॉइंट रिजर्व वर्ड है, circle C I R C L E circle वो रिजर्व वर्ड है, तो ऐसे वर्ड को हमें सिंबल के तौर पे यूज में नहीं लेना है। Clear. The symbol provide a mean to name the geometric feature. Clear, यानी कि ये क्या करता है, एक मीन प्रोवाइड कराता है ताकि हम किसी भी जो एलिमेंट है उसको हम नाम दे सकें। क्लियर। देखिए ये जो सिंबल है वो कौन डिसाइड करता है, प्रोग्रामर डिसाइड करता है, यानी कि हम डिसाइड करेंगे यहाँ पर। प्रोग्रामर डिसाइड करता है कि हम सिंबल क्या दें, पी वन दें, स्टार्ट पॉइंट के लिए S T R P N T दें, पी जेड सिक्स दें, हम कुछ भी नाम दे सकते हैं। ठीक है, ध्यान ये रखना है कि यहाँ पे कम से, यहाँ पे जो है मैक्सिमम छः कैरेक्टर हो सकते हैं या छः से कम हो सकते हैं, और यहाँ पर कम से कम एक अल्फ़ाबेट हमें काम में लेना है। देख लेते हैं क्या क्या इसके अंदर दे रखा है, कैसे डिसाइड करें। देखिए जैसे पी वन लिखा हुआ है तो पी वन सही है क्योंकि यहाँ पे छः कैरेक्टर से कम है। पी जेड एल लिखा हुआ है ये भी सही है। A B C D E F यानी कि छः कैरेक्टर हैं, सारे क्या है अल्फ़ाबेट है, मतलब ये भी सही है। अब देख लेते हैं, जैसे कि यहाँ पर आपने सिंबल का नाम लिखा हुआ है P A B C D E F, तो यहाँ पर देखिए सात कैरेक्टर आ चुके हैं। अगर जहाँ पे सात कैरेक्टर आ गए मतलब ये सिंबल नेम एक्सेप्टेबल नहीं है, यानी कि ये सिंबल हम यहाँ पर यूज में नहीं ले सकते। क्लियर, क्योंकि यहाँ पर जो छः कैरेक्टर आ गए, सॉरी छः से ज़्यादा कैरेक्टर आ गए, इसलिए यहाँ पे देखिए one two three four five six, यहाँ पर छः कैरेक्टर हैं, लेकिन कम से कम एक अल्फ़ाबेट होना चाहिए, यहाँ पर अल्फ़ाबेट नहीं है, इसलिए ये भी सिंबल एक्सेप्टेबल नहीं है। यहाँ पे देखते हैं हम पॉइंट। देखिए पॉइंट एक रिजर्व वर्ड है जो एपीटी लैंग्वेज की वोकेबलरी में सेव है पॉइंट को बताने के लिए, तो इसका हम यूज़ सिंबल के तौर पर नहीं कर सकते। क्लियर। और यहाँ देखिए जैसे लिखा हुआ है पी वन पॉइंट फाइव, तो यहाँ पर आप केवल अल्फ़ाबेट और नंबर का यूज़ करके लिखते हैं, यहाँ पर कोई स्पेशल कैरेक्टर नहीं आ सकता। तो इस तरीके से हमने देखा कि सिंबल को किस प्रकार से हम लिखते हैं। सिंबल का मतलब सीधा सा मतलब यह है कि किसी भी एलिमेंट को नाम देना, कि अगर ये पॉइंट है तो इसका मैं कुछ नाम दे देता हूँ, अगर ये सर्कल है तो इस सर्कल का मैं कोई नाम दे देता हूँ। ठीक है, जब भी हम आगे यूज करेंगे तो केवल उसका जो है हम नाम लिखेंगे और ये समझा जाएगा कि ये जो, ये जिस नाम से जो सर्कल था वो ये सर्कल यहाँ पर काम आने वाला है। ठीक है, तो अब सबसे लिखते हैं सिंबल लिखते हैं, उसके बाद इसके बाद हम लिखते हैं ज्योमेट्रिक टाइप, यानी कि ज्योमेट्रिक टाइप कौन सी है, सर्कल है, पॉइंट है, लाइन है। Geometric elements are defined by reserve word as given in APT vocabulary as point, line, plane, circle are valid APT geometric type. ठीक है, तो यहाँ पर हम ये बताते हैं कि कौन सा एलिमेंट है, पॉइंट है, लाइन है, प्लेन है, सर्कल है, ठीक है, जो होगा हम बताएंगे यहाँ पर। ठीक है, सेकंड के अंदर था सिंबल, ज्योमेट्रिक टाइप। हम देखते हैं डिस्क्रिप्टिव डाटा। डिस्क्रिप्टिव डाटा में हम क्या लिखते हैं, डिस्क्रिप्टिव डाटा का मतलब ये है कि जो भी हम यहाँ पर जो एंटिटी लिख रहे हैं, जो एलिमेंट हम लिख रहे हैं, पॉइंट, लाइन, प्लेन को हम जो नाम दे रहे हैं, तो पॉइंट के जो है क्या डिस्क्रिप्शन है, सर्कल के क्या डिस्क्रिप्शन है, वो हमें लिखना होता है स्लैश करके। जैसे यहाँ पर हमने लिखा symbol equals to geometry type upon, यहाँ पर आपको जो क्या लिखना है, डिस्क्रिप्टिव डाटा लिखना है, उसके बारे में जो इन्फॉर्मेशन यहाँ पर लिखनी है। The parametric description specifies parameter of geometric entity, यानी कि जो भी ज्योमेट्रिक एलिमेंट है आपके पास, पॉइंट, लाइन, प्लेन, इसके जो पैरामीटर है हम वो यहाँ पर लिखेंगे डिस्क्रिप्टिव डाटा के अंदर। जैसे अगर पॉइंट है तो हम लिखेंगे, तो हम, तो हम क्या लिखेंगे, पॉइंट के कोऑर्डिनेट लिखेंगे। अगर लाइन है तो लाइन में हम क्या लिखेंगे कि किस किस बिंदु से ये पास हो रहा है। ठीक है, अगर सर्कल है तो हम क्या लिखेंगे, सर्कल के जो है डिस्क्रिप्टिव, जो है डिस्क्रिप्टिव डाटा में इसकी रेडियस कितनी है और सेंटर क्या है। तो ये कुछ जो हम डिस्क्रिप्टिव डाटा लिखते हैं यहाँ पर, ठीक है, किसी भी एंटिटी के लिए, किसी भी ज्योमेट्रिकल एलिमेंट के लिए। ठीक है, तो ये क्या बता देखिए, parameter of geometric entity as location and size of feature, size of the feature, यानी कोई भी एलिमेंट है उसकी साइज और लोकेशन कहाँ पर है। ठीक है, it may include dimensional data, positional data. ठीक है, जैसे देखिए आप अगर आपको पॉइंट डिफाइन करना है तो आपने सबसे पहले लिखा है symbol P one. P one क्या है, सिंबल है यहाँ पर। पॉइंट क्या है, पॉइंट वोकेबलरी में सेव है पॉइंट को लिखने के लिए, और स्लैश करके क्या कर रखा है, ten comma eighty comma twenty क्या लिख रखा है, डिस्क्रिप्टिव डाटा लिख रखा है। मतलब पी वन यहाँ पे सिंबल है, और पी वन सिंबल किसको नाम दे रखा है हमने, पॉइंट को नाम दे रखा है। कौन से पॉइंट को, तो ten comma eighty comma twenty point को हमने नाम दे रखा है। तो इस तरीके से हम यहाँ पर लिखते हैं। जैसे यहाँ पे देखिए पी टू पॉइंट है आपके पास, ठीक है, इस तरीके से एल वन लाइन है आपके पास, और ये P, P one comma P two से पास होकर निकलने वाली लाइन हमने यहाँ पर बता रखी है। इसी तरीके से हमने लिख रखा है यहाँ पर एल टू बराबर line P three comma parallel comma L one, यानी कि एल टू क्या है, एल टू नाम हमने किसको दिया है, लाइन को दिया है, यानी कि एल टू नाम किसका है, लाइन का नाम है, और लाइन के डाटा क्या है, लाइन के जो है पैरामीटर क्या है, यानी कि लाइन के बारे में जो है डिस्क्रिप्टिव डाटा क्या है, डाटा ये है कि ये पी थ्री पॉइंट से पास हो रहा है और किसके पैरेलल है, एल वन लाइन के पैरेलल है।
ठीक है? तो ये हमें कुछ यहाँ पर ध्यान रखना है। देखिए, यहाँ पर जितने भी हम वर्ड लिखते हैं वोकेबलरी के वर्ड हुए या फिर सिंबल के वर्ड हुए, इसमें हमें एक चीज़ बहुत ही महत्वपूर्ण ध्यान रखनी है कि यहाँ पर मैक्सिमम छः कैरेक्टर ही होते हैं, छः या छः से कम होते हैं। जहाँ जैसे यहाँ पर आपको लिखना था पैरेलल तो आपने जो है पैरेलल पूरा नहीं लिखा है, आपने केवल जो है छः वर्ड इस तरीके से आपने लिख दिए हैं। ठीक है? तो इसी तरीके से वोकेबलरी में जो है 300 वर्ड यहाँ पर सेव हैं एपीटी लैंग्वेज के अंदर। इसी तरीके से पैरेलल लाइन पॉइंट सर्कल इस तरीके से, है ना? गोइंग टू और इस तरीके से बहुत सारे वर्ड जो है 300 जो है वर्ड यहाँ पर सेव हैं और जो यूज़ करते हैं, ठीक है? For each geometric form there are one to fourteen different method of definition यानी किसी भी ज्योमेट्रिक एलिमेंट को डिफाइन करने के लिए हमारे पास यहाँ पर जो है जो है चौदह मेथड हो सकते हैं, ठीक है? एक से चौदह मेथड जैसे आप आप जैसे आपके पास पॉइंट है पॉइंट को आपको डिफाइन करना है तो पॉइंट को डिफाइन करने के लिए बहुत सारे मेथड होते हैं लाइन को डिफाइन करने के लिए करने करने के लिए बहुत सारे मेथड होते हैं सर्कल के लिए बहुत सारे मेथड होते हैं तो हम यहाँ पर जो है कुछ कुछ मेथड यहाँ पर हम देखेंगे यहाँ पर, ठीक है? देखिए, यहाँ पर जो एपीटी लैंग्वेज है एपीटी लैंग्वेज यहाँ पर जो है सोलह प्रकार के ज्योमेट्रिक एलिमेंट को डिफाइन कर सकता है, ठीक है? कितने प्रकार के? सोलह प्रकार के ज्योमेट्रिक एलिमेंट को डिफाइन कर सकता है, ठीक है? उसमें से कुछ दे रखे हैं, point, line, circle, ellipse, hyperbola, plane, cylinder, cone, sphere. तो यहाँ पर जो प्लेन, सिलेंडर, कोन, स्फीयर वो क्या है? थ्री हो गया। लाइन, सर्कल, इलिप्स, हाइपरबोला क्या हो गया? टू हो गया। और पॉइंट क्या हो गया? वन हो गया, ठीक है? तो इस तरीके से यहाँ पर एपीटी लैंग्वेज क्या है? थ्री सिस्टम पे बेस्ड है। और हम एपीटी लैंग्वेज को हम कहाँ यूज कर सकते हैं? एपीटी लैंग्वेज को हम जो है फाइव एक्सिस CNC मशीन में अगर प्रोग्राम बनाना है तो हम इजीली इसको यूज कर सकते हैं, ठीक है? तो ये हमें यहाँ पर ध्यान रखना है। अब देखिए यहाँ पर एपीटी ज्योमेट्री स्टेटमेंट लिखने में कुछ रूल्स आपको ध्यान रखने होंगे। जैसे पहला रूल देखते हैं हम, coordinate data must be specified in order X then Y then Z. तो जब भी आप कोऑर्डिनेट पॉइंट लिखेंगे किसी पॉइंट के तो आपको पहले एक्स के कोऑर्डिनेट लिखने हैं, फिर वाई के लिखने हैं, फिर जेड के लिखने हैं, तो ये हमें ध्यान रखना है। Second, any symbol used as descriptive data must have been previously defined, ठीक है। देखिए जैसे यहाँ पर हमने देखा था कि ये देखिए, जैसे यहाँ पर हम लिखा है एल वन बराबर line oblique P one P two, यानी कि जो एल वन है वो किसका नाम है, लाइन का नाम है, और ये लाइन क्या है, पी वन पी टू से पास हो रही है। तो यहाँ पर हमने जो है ड्रेस की, यहाँ पर हमने जो है डिस्क्रिप्टिव डाटा में हमने सिंबल को लिखा है। पी वन पी टू क्या है, सिंबल है, किसके, पॉइंट के सिंबल है, ठीक है। पी वन और पी टू किसी दो पॉइंट के सिंबल लिखे हमने, यानी कि ये जो सिंबल है वो पहले ही डिफाइन किए हुए होने चाहिए, ये हमें ध्यान रखना है, ठीक है। अब जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है एल टू बराबर line oblique P three comma parallel comma L one, यानी कि यहाँ पर एल वन लाइन और पी थ्री पॉइंट दोनों ही पहले से ही डिफाइन होने चाहिए, तभी आप जो है ये स्टेटमेंट आप लिख पाएँगे। तो ये हमें यहाँ पर ध्यान रखना है, क्योंकि हम यहाँ पर सिंबल यूज़ कर रहे हैं। अगर हम सिंबल यूज़ नहीं करते, एल वन पी थ्री क्या है, सिंबल है, एल वन लाइन का सिंबल है, पी थ्री किसका सिंबल है, किसका नेम है, किसी पॉइंट का नेम है। तो ये पहले से डिफाइन किए हुए होने चाहिए, ये हमें यहाँ पर ध्यान रखना है। ठीक है, third point, a symbol can be use to define only one geometric statement, यानी कि एक सिंबल से हम क्या करेंगे, केवल एक ज्योमेट्रिक एलिमेंट्स को हम डिफाइन करेंगे। ठीक है, and only one symbol can be use to define any given element. और एक प्रकार के सिंबल को हम क्या करेंगे, एक प्रकार के ज्योमेट्रिक एलिमेंट के लिए यूज में लेंगे। जैसे हमने आप लिखा था पी, पी से हमने जो, जो दर्शाया था पॉइंट, है ना। इसी प्रकार से हमने लिखा था लाइन, तो लाइन के लिए हमने लिखा था L one, L one, L two, L three, L four. तो इसका भी हमें ध्यान यहाँ पे रखना है। ठीक है, और ये भी है कि जो है किसी भी एलिमेंट के लिए केवल और केवल जो है एक ही सिंबल काम आएगा। ठीक है, अब देख लेते हैं पॉइंट को डिफाइन करने के यहाँ पर क्या-क्या तरीके हैं। तो देखिए एपीटी लैंग्वेज के अंदर हमारे पास जो है 26 डिफरेंट तरीके हैं, यानी कि 26 हमारे पास तरीके हैं जिससे हम पॉइंट को डिफाइन यहाँ पर कर सकते हैं। ठीक है, कैसे कर सकते हैं देखिए, मेनली अगर हम देखें तो अगर हम इसको कैटेगरी में डिवाइड करें तो 26 जो तरीके हैं, 26 जो फॉर्मेट हैं, उसको हम कैटेगरी में डिवाइड करें तो केवल तीन कैटेगरी इनकी, define a point by its coordinate. ठीक है, यानी कि कोऑर्डिनेट हमें अगर पता है तो पॉइंट को कैसे डिफाइन करेंगे। दूसरा, define a point with respect to an entity, यानी कि पहले से कोई एलिमेंट आपको पता है, लाइन, पॉइंट, प्लेन, सर्कल, अगर पहले से कोई आपको एलिमेंट पता है तो उसके रेस्पेक्ट में कैसे हम पॉइंट को डिफाइन करेंगे। Third one is define a point as intersection of two entities, यानी कि जब आपके पास दो एंटिटी हो, दो को एलिमेंट हो, दो लाइन हो, या फिर एक सर्कल एक लाइन हो, या फिर दो सर्कल हो, तो उनके इंटरसेक्शन से जो पॉइंट बनते हैं, जैसे दो लाइन अगर इंटरसेक्ट करती है तो एक पॉइंट बनता है, तो हम उस तरीके से कैसे पॉइंट को डिफाइन कर सकते हैं ये भी हम यहाँ पर देखेंगे। तो आइए कुछ देख लेते हैं। Here we see some format of point define. तो पहले हम देखते हैं जब अपने पास जो है कोऑर्डिनेट पता हो, जैसे एक्स वाई जेड, तो यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है P one equals to point oblique x comma y comma z. तो यहाँ पर पी वन क्या है, पी वन सिंबल है, किसका सिंबल है, पॉइंट का सिंबल है, और पी वन क्या है, पॉइंट है, और पॉइंट के कोऑर्डिनेट क्या है, एक्स वाई जेड। ठीक है, इसका एग्जाम्पल देख लेते हैं। P one equals to point oblique three point zero comma four point zero comma ten point zero. तो इस तरीके से हम यहाँ पर पॉइंट को हमने डिफाइन कर लिया है। पी वन नाम, पी वन नाम से हमने इस पॉइंट को पहचान लिया। कौन से पॉइंट को, यानी कि तीन कोमा चार कोमा दस पॉइंट क्या है, हमने इस पॉइंट को पी वन सिंबल से पहचान लिया है, पी वन सिंबल से हमने यहाँ पर डिफाइन कर दिया है। इस तरीके से देखिए आप P one equal to point oblique x y, तो यहाँ पर हमने जेड लिखा नहीं है, जेड नहीं लिखा, इसका मतलब क्या है कि जेड की वैल्यू जीरो है। जहाँ भी जेड को हम नहीं लिख रहे हैं, इसका मतलब जेड की वैल्यू क्या है, यहाँ पर ज़ीरो आपको मान के चल रहे हैं। जैसे P one oblique point oblique three point zero comma four point zero ठीक है। तो इसका हमें ध्यान यहाँ पर रखना है। और देखते हैं हम, अगर हमें कोई दूसरा एलिमेंट पता हो तो उसके रेस्पेक्ट में हम जो है किस प्रकार से पॉइंट को डिफाइन करते हैं। जैसे देखिए P one equals to point oblique centre comma C one, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है, देखिए पी वन वह पॉइंट है जो क्या है, सी वन यानी कि सर्कल, सर्कल का सेंटर, यानी कि सर्कल के सेंटर को हम क्या नाम दे रहे हैं, पी वन नाम दे रहे हैं। यानी कि पी वन क्या है, पी वन एक पॉइंट है और उस पॉइंट के जो है पैरामीटर क्या है, वह पॉइंट क्या है, सी वन सर्कल का सेंटर है। तो हमने बता दिया। देखिए यहाँ पर सी वन एक सिंबल हमने यूज में लिया है, डिस्क्रिप्टिव डाटा में हमने यहाँ पर सी वन को यूज किया है, मतलब सी वन पहले से डिफाइन किया हुआ यहाँ पर होना चाहिए, तो ये हमें यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है। नेक्स्ट देखें जैसे P one equals to point oblique C one comma at an angle A T A N G L, clear, comma forty five, clear. तो देखिए यहाँ पर A T A N G L, इसका मतलब होता है एट एन एंगल ऑफ, यानी कि किसी एंगल पर, ठीक है। देखिए इसका मतलब क्या है, पॉइंट ऑब्लिक सी वन, यानी कि ये जो पॉइंट है वो सर्कल सी वन की परिधि पर स्थित है। यहाँ पे इसका मतलब क्या है, ऑब्लिक सी वन का मतलब क्या है कि ये जो पॉइंट है वो सी वन जो सर्कल है उसकी परिधि पर स्थित है और कहाँ स्थित है, 45 डिग्री के एंगल पर स्थित है, ठीक है। तो ये हमें यहाँ पर ध्यान रखना है। अब देखें जैसे किसी किसी जो दो एलिमेंट के इंटरसेक्शन से कैसे पॉइंट निकालते हैं, देखते हैं यहाँ पर। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है P two equals to point oblique intersection of, intersection के लिए हम लिख, क्या लिखते हैं, I N T O F. तो ये सारे वर्ड आपको याद रखने हैं, एपीटी वोकेबलरी में जो सेव है वो आपको याद रखने हैं। 300 वर्ड ऐसे होते हैं, 300 ऐसे वर्ड सेव हैं, उनमें से कुछ आप यहाँ पर देख पा रहे हैं, जैसे कि इंटरसेक्शन ऑफ के लिए हमने लिखा है I N T O F, ठीक है। एट एन एंगल के लिए हमने लिखा A T A N G L, तो ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है। एल वन एल टू, यानी कि एल वन एल टू दो लाइन है जिसके इंटरसेक्शन पॉइंट क्या है, पी टू है, ये आपको ध्यान रखना है। यहाँ पर एल वन एल टू क्या है, सिंबल है अगेन, तो ये पहले से डिफाइन किए हुए होने चाहिए, आपको ध्यान रखना है। नेक्स्ट क्या है देखिए, नेक्स्ट अगेन क्या है देखिए कि यहाँ पर अगर एक सर्कल और एक लाइन अगर इंटरसेक्ट करें तो यहाँ पर हमारे पास जो है दो पॉइंट प्राप्त होते हैं। देखिए यहाँ पर जैसे जिस प्रकार से एक सर्कल है सी वन और लाइन है एल वन, अगर ये दोनों इंटरसेक्ट करते हैं तो यहाँ पर जो है दो प्रकार के पॉइंट यहाँ पर आपको मिलेंगे, पी वन मिलेगा और पी टू मिलेगा। तो इसमें से कौन से पॉइंट की हम बात करें तो वो देखते हैं यहाँ पर। देखिए यहाँ पर हम बात करेंगे, जैसे यहाँ पर लिखा हुआ है पी वन इक्वल्स टू, ये देखिए आप, P one equals to point oblique X small comma intersection of comma L one comma C one, यानी कि एल वन लाइन और सी वन सर्कल के बीच का जो इंटरसेक्शन हो रहा है उसमें एक्स स्मॉल की जो वैल्यू है एक्स स्मॉल की वैल्यू मतलब देखिए यहाँ पर दो इंटरसेक्शन पॉइंट है तो P1 के लिए एक्स की वैल्यू स्मॉल आएगी और P2 के लिए एक्स की वैल्यू लार्ज आएगी, ठीक है। मतलब यहाँ पर हमें क्या करना है, एक्स स्मॉल जो है वो हमें यहाँ पर पॉइंट लेना है, ठीक है। तो ये हमने बता दिया यहाँ पर P one equals to point oblique X small intersection of L one C one, यानी कि दोनों के इंटरसेक्शन जो पॉइंट मिल रहे हैं उन दोनों पॉइंट में ये कौन सा पॉइंट है जिसके लिए एक्स की वैल्यू स्मॉल है, तो ये आपको आपको ध्यान रखना है। Again L one C one क्या है, सिंबल है जो पहले से डिफाइन किए हुए होने चाहिए, ठीक है। तो यहाँ पर अगर हम जनरलाइज फॉर्म देखें, देखिए आप क्या है जनरल, जो generalise form point oblique directional modifier, X small X large Y small Y large, ऐसे हम क्या बोलते हैं डायरेक्शनल मॉडिफायर। ये क्या बताते हैं, डायरेक्शन को बताते हैं। और ये कुछ जो फॉर्मेट बता रखा है इसका, इंटरसेक्शन ऑफ कोमा लाइन की एंटिटी कौन सी है और सर्कल की एंटिटी कौन सी है, ठीक है। तो इस तरीके से आप समझ गए होंगे आप। अब देख लेते हैं हम लाइन के लिए कि लाइन को हम डिफाइन कैसे करें। In APT there are 27 different format to define a line. जैसे हमने देखे देखे कि पॉइंट को डिफाइन के लिए करने के लिए यहाँ पे जो है 26 तरीके हैं, 26 प्रकार से हम जो है डिफाइन कर सकते हैं। इस तरीके से लाइन को डिफाइन करने के लिए हमारे पास जो है 27 यहाँ पर मेथड होते हैं। All of this can be classified into three category. अगर इन 27 फॉर्म्स को अगर हम देखें तो इसको हम जो है मेनली तीन कैटेगरी में डिवाइड कर सकते हैं। पहला, define a line by two given point, यानी कि दो बिंदुओं से लाइन को डिफाइन करना, यानी कि लाइन यहाँ से स्टार्ट हो रही है वहाँ पे एंड हो रही है, या फिर जो है ये लाइन जो है इन दो पॉइंट से पास हो रही है, तो उस तो इस तरीके से हम जो है लाइन को डिफाइन कर सकते हैं। और by its relationship with an given point और गिवन लाइन और बोथ, यानी कि कोई और लाइन आपको दी हुई है तो उस लाइन के रिलेशन में आप किसी और लाइन को डिफाइन कर रहे हैं, तो उस तरीके से हम भी डिफाइन कर सकते हैं इसके अंदर। Define a line using a circle और सर्कल एज रेफरेंस, यानी कि सर्कल के रेफरेंस में भी आप पॉइंट लाइन को डिफाइन कर सकते हैं। Define a line by a point on it and its relationship with a given geometric entity, यानी कि देखिए लाइन को अगला तरीका क्या है डिफाइन करने का, ये है कि आप लाइन पर स्थित एक पॉइंट बताइए, ठीक है, और लाइन का किसी और एंटिटी से आप क्या बता दो, रिलेशन बता दो। तो इस तरीके हम जो है लाइन को डिफाइन करते हैं यहाँ पर। तो देख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल, जैसे कि बाय गिवन पॉइंट और अदर लाइन। अगर आपको पॉइंट गिवन है या फिर लाइन गिवन है तो आप कैसे करेंगे, दे, दे, देखते हैं यहाँ पर। पहला L one equals to line oblique P three comma P four, यानी कि जो लाइन है एल वन किसका नाम है, लाइन का नाम है। लाइन को हमने जो है आइडेंटिफाई कर रखा है, लाइन को हमने जो नाम दे रखा है, और ये लाइन कौन सी है जो पी थ्री पी फोर बिंदु से पास यहाँ पर हो रही है, यानी कि P three P four symbol है जो पहले से डिफाइन किया वहाँ पर होगा। अगर आप पी थ्री पी फोर अगर सिंबल नहीं लिखते हैं तो आप इसको जो है इस तरीके से भी लिख सकते हैं, एल वन बराबर line oblique X Y Z P one point का comma X Y Z P two point का। क्लियर।
अगर आप सिंबल लिखते हैं तो पहले से डिफाइन किया होना चाहिए, अगर आप सिंबल नहीं लिख रहे हैं, ठीक है, अगर पहले से डिफाइन किया हुआ नहीं है तो आप इसको इस तरीके से भी लिख सकते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देखते हैं हम कि जो लाइन अगर किसी एक्सिस के पैरेलल है, ठीक है, तो उसको हम कैसे लिखें। देखिए एल वन बराबर line oblique X axis comma D, यानी कि ये जो लाइन एल वन है किसका नाम है, लाइन का नाम है, और लाइन कौन सी है, ये एक्स एक्सिस के पैरेलल है और कितने डिस्टेंस पर है, डी डिस्टेंस पर यहाँ पर है, ठीक है। A line which is parallel to and at a distance D from the X और वाई एक्सिस, यानी कि एक्स या वाई एक्सिस के पैरेलल है। अगर वाई एक्सिस के पैरेलल है तो हम, तो हम क्या लिखेंगे, line oblique Y axis oblique D. देखिए जैसे, जैसे आप लिखा हुआ है, ठीक है, इसमें अगर वाई एक्सिस तो आप आपके लिखेंगे वाई एक्सिस लिखेंगे, अगर एक्स एक्सिस तो आपने लिखा एक्स एक्सिस कोमा डी, यानी कि एक्स एक्सिस के पैरेलल है और यहाँ पर दूरी कितनी है, डी दूरी है, ठीक है। तो ये हमें ध्यान रखना है यहाँ पर, ठीक है। अगेन देखिए क्या लिखा हुआ है, एल टू बराबर line oblique parallel L one, यानी कि जो एल टू लाइन है वो लाइन एल वन के तो लाइन एल वन के तो पैरेलल है, comma X small two point zero. अब इसका क्या मतलब है देखिए, यानी कि ये जो लाइन है एल टू वो एल वन के तो पैरेलल है, लेकिन दूरी बतानी पड़ेगी ना आपको कितनी दूरी पर है, तो दूरी कितनी दे रखी है, दो, यानी कि दो एम एम की दूरी पर है, और यहाँ पर लिखा हुआ है एक्स स्मॉल, यानी कि जिस डायरेक्शन में एक्स की वैल्यू घट रही है उस दिशा में ही। आइए देख लेते हैं इसको। देखिए जैसे कि यहाँ पर देखिए, जैसे यहाँ पर एल वन लाइन जो है बीच में बना रखी है इसने यहाँ पर, और देखिए दो एम एम की दूरी पर जो है एल टू है यहाँ पर, ये एल टू है आपके पास इस तरीके से। तो एक्स स्मॉल लिखा, इसका मतलब क्या है कि जिस डायरेक्शन में एक्स घट रहा है आपको उस डायरेक्शन में जाना है, ठीक है। तो इस तरीके से जो है एल टू पॉइंट यहाँ पर हम डिफाइन कर लेते हैं। अब देखते हैं एल थ्री के लिए, तो यहाँ पर एल थ्री हमने क्या लिखा है, L three equal to line oblique parallel L one, यानी कि जो एल थ्री लाइन है वो लाइन एल वन के तो पैरेलल है, लेकिन कितनी दूरी पर है, थ्री पॉइंट जीरो या जो है तीन एम एम की दूरी पर है। और इसको हम कैसे डिफाइन करेंगे, वाई लार्ज, यानी कि जिस डायरेक्शन में वाई बढ़ता हो, ठीक है। तो देखिए इस तरीके से एल थ्री लाइन आपके पास ये होगी, तो इसको आप इस तरीके से डिफाइन यहाँ पर कर सकते हैं, ठीक है। अब देख लेते हैं कि जैसे यहाँ पर जो एल टू लाइन है आपके पास वो क्या है, एल टू बराबर line oblique P one at an angle of minus thirty L one, यानी कि जो लाइन जो एल टू है वो पी वन से पास हो रही है और जो एल वन लाइन है उसको कट कर रही है और माइनस थर्टी डिग्री पर है। यानी कि जब हमें कोई लाइन पता हो और उस लाइन से किसी एंगल पर वो बना रहा हो, यानी कि हमारे पास किसी लाइन को हमें डिफाइन करना है और वो और वो लाइन क्या कर रही है, किसी अन्य लाइन जो हमें पहले से पता है उसको कट कर रही है किसी एंगल पे, तो उसको उसको हम जो है इस तरीके से आप डिफाइन कर, जैसे यहाँ पर जो है एल वन जो पहले से लाइन डिफाइन है उसको यहाँ पे जो माइनस तीस डिग्री पे एंगल पे काट रही है लाइन, तो उसको हम इस तरह डिफाइन कर सकते हैं। जैसे यहाँ पर देखिए, अगर यहाँ पर किसी लाइन के बजाय किसी एक्सिस को अगर किसी एंगल पे कट कर रहा है तो उसको हम इस तरीके से देखते हैं। जैसे एल वन बराबर line oblique two point zero one point zero at an angle of minus sixty Y axis, यानी कि जो लाइन एल वन है वो वाई एक्सिस को कट कर रही है, ठीक है, और कितने एंगल पर है, माइनस सिक्सटी डिग्री पे, डिग्री का कोण बना रही है वाई एक्सिस से, और किस पॉइंट से पास हो रही है एल वन लाइन आपकी टू कोमा वन पॉइंट से। तो ये हमें यहाँ पर ध्यान रखना है कुछ, ठीक है। तो ये किसका एग्जाम्पल था, इसका एग्जाम्पल था कि जो लाइन है किसी पॉइंट से पास हो रहा है प्लस किसी अन्य लाइन से एंगल बना रहा है, ठीक है। तो इस केस में हम इसका यूज करते हैं, ठीक है। अब नेक्स्ट देख लेते हैं हम कि अगर by point and relation with other entity, जैसे कि हमने देखा, जैसे कोई लाइन है आपका किसी अन्य लाइन के पैरेलल है और किसी अन्य बिंदु से पास हो रहा है, तो उसको हम इस तरीके से लिख देंगे line oblique P five comma parallel L one, यानी कि एल वन के तो पैरेलल है और पी फाइव से पास हो रहा है। और अगर किसी सर्कल के रेस्पेक्ट में अगर डिफाइन करना हो तो कैसे करेंगे, देखिए एल वन बराबर लाइन, यानी कि एल वन लाइन है और पी वन पॉइंट से पास हो रहा है, ठीक है, और टेंजेंट टू सी वन, यानी कि जो सी वन सर्कल है उसके टेंजेंट पर है, ठीक है। लेफ्ट का मतलब लेफ्ट साइड में है, सर्कल के लेफ्ट साइड में है, सी वन सर्कल के जो है टेंजेंट पर है ये लाइन और पी वन बिंदु से पास हो रहा है। तो इस तरीके से कुछ मेथड हमने देखे कि हम लाइन को किस तरीके से डिफाइन कर सकते हैं। Next circle, in APT a circle is considered to be a cylindrical surface. जो हम सर्कल क्या मान के चलेंगे कि सिलेंड्रिकल सरफेस है, हम मान के चलेंगे सर्कल जो है सिलेंड्रिकल सरफेस को, सरफेस को दर्शाने के लिए सिलेंड्रिकल सरफेस के पाथ को बताने का हम जो सर्कल का यूज करते हैं यहाँ पर, that is perpendicular to X Y plane. जो क्या होती है एक्स वाई प्लेन के जो सरफेस है वो एक्स वाई प्लेन के परपेंडिकुलर होता है on and extend to infinite in Z direction. हम ऐसा मान के चलते हैं कि वो एक्स वाई प्लेन के तो पैरेलल जो परपेंडिकुलर है और जेड डायरेक्शन में इनफाइनाइटली जा रहा है वो। देयर आर 27 मेथड, यहाँ पे जो है 27 फॉर्मेट्स हैं जिसके थ्रू सर्कल को हम डिफाइन करते हैं। और यहाँ पर जो कुछ कैटेगरीज हमने बना रखी वो है define a circle by point और पॉइंट्स एज रेफरेंस, यानी कि अगर हमें पॉइंट पता है, जैसे सर्कल पर तीन पॉइंट अगर हमें पता हो, अगर पता होते हैं तो हम जो है सर्कल को डिफाइन कर सकते हैं। यानी कि अगर अगर आपके पास पॉइंट पता है, सर्कल उससे पास हो रहा है, तो आप जो है सर्कल को डिफाइन कर सकते हैं। Define a circle by point and line, अगर आपके पास पॉइंट पता है और लाइन पता है, यानी किस लाइन के जो है टेंजेंट है सर्कल आपका और किस बिंदु से पास हो रहा है, तो आप बता सकते हैं।
ठीक है? Define a circle by lines अगर आपके पास जो है केवल लाइन्स है, यानी कि कोई जो जो सर्कल होता है, जो दो या फिर जो है तीन लाइन के टेंजेंट होता है तो इस तरीके से आप जो सर्कल डिफाइन कर सकते हैं। Again define a circle by circle और सर्कल्स यानी कि किसी अन्य सर्कल की सहायता से हम किसी सर्कल को डिफाइन करें तो हम इसकी सहायता से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पे हम जो कुछ एग्जांपल देख लें, जैसे कि सी वन बराबर क्या है circle oblique centre R P one radius oblique two तो अगर आपको सेंटर और रेडियस पता है तो आप सर्कल को आप इस प्रकार से डिफाइन कर सकते हैं, ठीक है? सर्कल लिखा आपने ऑब्लिक करके सेंटर लिखा। सेंटर क्या है? पी वन पॉइंट है सर्कल और रेडियस कितनी है? टू टू है, ठीक है? इस तरीके से आपने आगे और तरीका क्या है इसका? सी वन बराबर circle centre comma P one. Centre comma P one मतलब क्या है कि पी वन तो सेंटर है सर्कल का और उसके आगे जो कोमा करके पी टू लिखा वो क्या है? पी टू बिंदु कहाँ पर है? सर्कल की परिधि पर स्थित है, ये आपको ध्यान रखना है, ठीक है? पी वन तो क्या है? सेंटर है। पी टू क्या है? इसकी परिधि पर है। अगेन सी वन बराबर circle oblique P one P two P three. यहाँ पर ना ही रेडियस लिखा है, ना ही सेंटर लिखा है। इसका मतलब क्या है कि P one P two P three तीनों ही पॉइंट क्या है? इस सर्कल के ऊपर स्थित है, यानी कि जो सर्कल है वो इन तीनों पॉइंट से पास यहाँ पर हो रहा है। सी वन बराबर circle oblique centre comma P one tangent to L one. अब देखिए यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर जो है सेंटर कोमा पी वन दे रखा, मतलब यहाँ पर जो सर्कल है उसकी सर्कल के सेंटर हमें पता है, पी वन सेंटर है यहाँ पर सर्कल का, और ये जो सर्कल है वो क्या है, एल वन लाइन के टेंजेंट पर है, ठीक है। तो यहाँ तो ये हमें यहाँ पर ध्यान रखना है। नेक्स्ट देखते हैं हम प्लेन। प्लेन को हम डिफाइन कैसे करेंगे देख लेते हैं। Plane are among the most frequently used geometric entity for defining cutter path. There are thirteen different format. यहाँ पे जो तेरह तरह के फॉर्मेट है, थर्टीन, जिसके थ्रू हम करते हैं। कुछ एग्जांपल देख लेते हैं यहाँ पर। जैसे यहाँ पर है पी एल वन, हम जो है पी एल से यहाँ सिंबल देते हैं जनरली, पी एल वन बराबर plane oblique P one P two P three, यानी कि जो पी एल वन क्या है, एक प्लेन है, और इस प्लेन पे कौन कौन से बिंदु स्थित हैं, P one P two P three. यहाँ पे ध्यान रहे कि जब हम तीन बिंदुओं से प्लेन को डिफाइन कर रहे हैं तो तीनों ही बिंदु क्या होने चाहिए, नॉन कोलिनियर, यानी कि एक ही लाइन में तीनों बिंदु नहीं होने चाहिए, कोलिनियर नहीं होने चाहिए तीनों बिंदु, ये हमें सिंपली ध्यान रखना है। और देख लेते हैं, जैसे अगर आपको किसी अन्य प्लेन के रेस्पेक्ट में प्लेन डिफाइन करना हो तो कैसे करेंगे। देखिए जैसे यहाँ पे पी एल वन बराबर plane oblique X Y plane, यानी कि जो पी एल वन जो प्लेन है वो एक्स वाई प्लेन के तो पैरेलल है, ठीक है, और कितनी दूरी पर है तो आपने लिखा है माइनस ट्वेंटी, यानी कि ये जेड डायरेक्शन में माइनस ट्वेंटी की दूरी पर है, तो ये हमें यहाँ पर ध्यान रखना है, ठीक है। ये तो होगी बात एक्स वाई, वाई जेड और जेड एक्स प्लेन के पैरेलल हो, तो अगर किसी अन्य प्लेन के पैरेलल हो तो हम, तो हम कैसे लिखेंगे, जैसे यहाँ पे देखिए पी एल टू बराबर प्लेन ऑब्लिक पी वन, यानी कि पी वन पॉइंट से पास होने वाला प्लेन।
ठीक है? पी वन लिखा मतलब क्या है कि पी वन पॉइंट से पास होने वाला प्लेन है ये। Oblique parallel comma sorry P L one P L two बराबर प्लेन ऑब्लिक पी वन यानी कि पी वन बिंदु से तो पास हो रहा है comma parallel comma P L one यानी कि पी एल वन प्लेन के तो पैरेलल है और पी वन बिंदु से पास हो रहा है ये प्लेन, ठीक है? और पी एल वन क्या है? अगेन सिंबल है तो ये पहले से डिफाइन किया हुआ होना चाहिए यहाँ पर। तो ये हमने कुछ देखा है किस प्रकार से डिफाइन करते हैं। अब हम जो है एक, एक, एक जो है एग्जांपल देख लेते हैं। जैसे यहाँ पर आपके पास कोई ऑब्जेक्ट है, कोई आपके पास या जो प्लेट है, प्लेट की थिकनेस कुछ है और यहाँ पर जो है ज्योमेट्रिकल इस प्रकार से इसकी जो है ज्योमेट्री बता रखी है यहाँ पर। तो सबसे पहले हम क्या करना पड़ेगा कि इस ज्योमेट्री को हमें जो है एलिमेंट्स में डिवाइड करना पड़ेगा, एलिमेंट में स्प्लिट करना पड़ेगा, यानी कि सारे हमें पॉइंट डिसाइड करने पड़ेंगे, लाइन डिसाइड करना पड़ेगा, सर्कल और प्लेन यहाँ पर डिसाइड करना पड़ेगा। तो देख लेते हैं यहाँ पर देखिए, अगर हम डायग्राम को ध्यान से देखें तो यहाँ पर जो है साइज दे रखी है, ठीक है, सभी जो साइज यहाँ पर जो है दे रखी है आपको। ये जो सर्कुलर जो है सी वन, इसकी जो रेडियस कितनी है फाइव है और इसका सेंटर क्या है पी फोर है, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए बिंदु अगर हम निकालें तो यहाँ पर हमने बिंदु निकाले हैं नाइन पॉइंट्स। जैसे यहाँ पे देखिए पी वन से स्टार्ट करेंगे हम, ठीक है, P two again P five again P six, P six से पी सेवन, पी एट, ठीक है। यहाँ पे जो है तीन आपको होल भी बनाने हैं, तो P three, P four, P nine, ठीक है। सबसे पहले जो जो ये नौ बिंदु है उसको आपको डिफाइन करना पड़ेगा यहाँ पर, ठीक है, इस तरीके से। पी वन कौन सा बिंदु है, पी टू कौन सा बिंदु है, ठीक है, तो आई होप ये हो जाएगा, ठीक है। बिंदु के लिए क्या करना है आपको जो है कोऑर्डिनेट पता करने हैं और कोऑर्डिनेट को आप ऐसे लिख देंगे पॉइंट ऑब्लिक करके, ठीक है। तो ये काम आसान है, कर लेंगे आप। इसके बाद हमें लिखना है लाइन, यानी कि जब टूल मोशन करेगा तो किस लाइन के अलोंग करेगा, जैसे एल वन है ना, तो एल वन क्या है देखिए, एल वन पी वन और पी टू से पास होने वाली लाइन है, तो यहाँ पर हमने लिखा है एल वन बराबर line oblique P one P two, ठीक है। इस तरीके से हमने लिखा है सी वन के लिए, जो सी वन क्या है सर्कल है एक, है ना, सर्कल जो है सिलेंड्रिकल सरफेस है जिसको हम जो है सर्कल से बताएंगे। तो ये जो इसकी रेडियस क्या है, रेडियस तो फाइव है और सेंटर क्या है पी फोर है। पी फोर हमने पहले से डिफाइन यहाँ पर कर दिया है, तो हम क्या करेंगे पी फोर के हिसाब से हम सर्कल को यहाँ पर डिफाइन कर लेंगे। देखिए सी वन क्या है सर्कल है और सेंटर क्या है पी फोर है इसका और रेडियस कितनी है फाइव, ठीक है। तो आई होप क्लियर हो गया हो किस प्रकार डिफाइन करते हैं। सारे जो लाइन देखिए डिफाइन जो है जो है सेम तरीके से किया हुआ है कि एल वन क्या है पी वन पी टू से पास होने वाला है, एल टू क्या है पी फाइव पी सिक्स से पास होने वाला है, एल थ्री क्या है पी सिक्स पी सेवन से पास होने वाला है। तो इस तरीके से ये होता है, ठीक है। अब पी एल वन देखें प्लेन, तो प्लेन को हम कैसे डिफाइन करते हैं देखिए, प्लेन यानी कि ऊपर वाला सरफेस, ठीक है, अब हम क्या कर रहे हैं? पी एल वन मतलब क्या है कि जो प्लेट है, प्लेट का ऊपर वाला सरफेस हम जो है डिफाइन कर रहे हैं पी एल वन से। तो पी एल वन बराबर plane oblique P one P five P seven. तो जैसा कि हमने देखा था कि प्लेन को डिफाइन करने के लिए हम तीन बिंदु से डिफाइन कर सकते हैं, लेकिन तीनों बिंदु क्या होने चाहिए? कोलिनियर नहीं होने चाहिए, एक ही लाइन पर नहीं होने चाहिए। ठीक है, यानी कि जैसे मैंने पहला बिंदु लिया है पी वन, अगर मैं पहला बिंदु लिखा मैंने पी वन, तो यहाँ पर मैं पी टू नहीं लिख सकता और पी एट नहीं लिख सकता, क्योंकि पी वन और पी टू एक ही लाइन पर आ रहे हैं और पी वन पी एट भी एक ही लाइन पर आ रहे हैं, है ना। वर्टिकल लाइन पे तो आ रहे हैं पी वन पी एट और और, और जो हॉरिजॉन्टल लाइन पे आ रहे हैं पी वन और पी टू, तो इसलिए हम यहाँ पर जो है नहीं लिख सकते हैं। ठीक है, तो हमने यहाँ पे लिखा है वन फाइव सेवन यानी कि पी वन, ठीक है, पी फाइव और पी सेवन जो क्या है कोलिनियर नहीं है। तो इस प्रकार से हम जो है लिखते हैं यहाँ पर। तो आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और आप जो है ज्योमेट्रिक स्टेटमेंट आप इस तरीके से आप लिख सकते हैं। ठीक है, तो आज के लिए इतना ही, थैंक यू.